Hello everyone, this is Dr S K Singh और आज डिस्कस करेंगे एंडोक्राइन सिस्टम से। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है और आपको बिल्कुल हर एक पार्ट को अच्छे से देखना है, क्योंकि मैंने इसे करीब पाँच से सात पार्ट में डिवाइड किया है। हर एक पार्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, एक भी पार्ट मिस मत कीजिएगा अगर आपको एंडोक्राइन में बहुत ही अच्छा करना है। अगर आप NEET में चाहते हैं कि अगर एंडोक्राइन सिस्टम से अगर एक भी क्वेश्चन आ जाए और उस क्वेश्चन को आप आ, जो है आ, कर पाएँ और अच्छे से कर पाएँ, तो ये पूरा सीरीज़ आपको देखना चाहिए। पूरे इस वीडियो को भी एंड तक देखना बहुत ही ज़रूरी है और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आप चैनल पे पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपके राइट साइड में रेड कलर का सब्सक्रिप्शन बटन है, उसे दबाइए, बेल आइकन को दबाइए ताकि जो भी मैं इंपॉर्टेंट वीडियो डालूं आप तक पहुंच सकें और आप उसका लाभ उठा सकें। तो आपको सब्सक्राइब ज़रूर करना चाहिए और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। काफ़ी मेहनत से मैंने रिकॉर्ड किया है आप सबके लिए और कुछ भी डाउट है तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। इसके साथ साथ मैं अनअकैडमी पे लाइव पढ़ाता हूँ, तो आप आ, मेरे बैचेस वहाँ चलते हैं, तो आप मेरे बैचेस को भी इनरोल कर सकते हैं। मेरा एक रेफरल कोड है Dr S K Singh, हर वर्ड स्मॉल लेटर में है, कोई भी गैप नहीं है। Every word is a small letter without any gap, तो कोई भी गैप यहाँ पे नहीं है। और इसको अगर आप यूज़ करेंगे तो टेन परसेंट का डिस्काउंट भी मिलेगा और इसके साथ साथ फ्री में आपको टेस्ट सीरीज़ आ, मिलेगा जो पूरे साल तक चलेगा और काफ़ी अच्छा रहेगा। तो इस रेफरल कोड को यूज़ करके जो है आप मेरे बैचेस में आ सकते हैं। उस बैचेस में फिज़िक्स, केमिस्ट्री और बायो तीनों क्लास को आपको करने का मौका मिलेगा। तो I hope कि आप आएंगे और इस चीज़ का फ़ायदा उठाएंगे। केमिकल कोऑर्डिनेशन एंड इंटीग्रेशन से स्टार्ट करते हैं। And this is this chapter is also called endocrine system. इसे हम एंडोक्राइन सिस्टम भी बोलते हैं। So what is chemical control? हमारी बॉडी में नर्वस कंट्रोल होता है। uh, अगर हमें कोई पिन चुभो देता है तो हमें पता चल जाता है किसी ने पिन चुभोया है। अगर uh, कोई uh, हमें मारता है तो हमें पता चल जाता है कि किसी ने मारा है। कोई छूता है तो हमें पता चल जाता है किसी ने छुआ है। तो ऐसे uh, जो है केमिकल कोऑर्डिनेशंस की क्या ज़रूरत है, भगवान ने हमें केमिकल कोऑर्डिनेशंस क्यों बनाया है? तो देखिए जो नर्वस सेंसेशन होता है, they act on the surface of the skin और इंटरनल भी हमारे नर्वस सिस्टम काम करते हैं। But apart from the nervous system there is a also a endocrine system. There is also endocrine system which produce a hormone which act on the different different type of the gland or different different type of the organ and they they increase the functions. ठीक है, उस फंक्शंस को बढ़ाते हैं, उस फंक्शन को करते हैं।
So control and coordination they occur by the combinations of the nervous system and endocrine system. तो ये पूरा का पूरा एक कॉम्बिनेशन सिस्टम है, कॉम्बो ऑफर टाइप का है, जो कि ये सारा काम करते हैं। तो nervous system is responsible for the fast coordination. अगर आपको बहुत ही फास्ट कोऑर्डिनेशन करना है, बहुत ही चाहते हैं कि बहुत ही जल्दी कोऑर्डिनेशन हो, तो nervous system play a very much important role. और एंडोक्राइन सिस्टम जो होता है, this is a slow process. Hormone gland से निकला, फिर निकलते निकलते ब्लड में घुसा, ब्लड से जाके किसी टारगेट ऑर्गन पे जाएगा, टारगेट ऑर्गन पे जाने के बाद जो है वहाँ पे जाने के बाद जो है अलग अलग काम करेगा। तो might be it is not function as a high speed, वह बहुत धीरे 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 काम करता है। So this nervous system utilize a neurotransmitter, जैसे हमने लास्ट uh, अपने सेशन में पढ़ा था, there is a neurotransmitter acetylcholine, and endocrine system utilize a hormone. Endocrine system जो है they utilize a hormone, hormone को यूटिलाइज करते हैं endocrine system. So the Thomas Addison who diagnose a Addison disease. सबसे पहले एक थॉमस एडिसन थे, they are scientist who is a Thomas Addison uh, who diagnose a Addison disease in the first time and they are called father of endocrinology. इसी को इसलिए उनको फादर ऑफ एंडोक्राइनोलॉजी भी कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने जो है पहली बार जो है इन्होंने एडिसन डिजीज़ को इन्वेंट किया था। सो एंडोक्राइन ग्लैंड के बारे में बात करते हैं। So endocrine glands develop first in Arthropoda. ये क्वेश्चन आ सकता है कि एंडोक्राइन ग्लैंड जो है सबसे पहले आ, कहाँ पे डेवलप हुआ था और आ, आ, जो है एंडोक्राइन ग्लैंड कौन से ऑर्गन पे डेवलप हुआ था। आ, तो दैट्स डेवलप इन ऑर्थोपोडा। सबसे पहले ऑर्थोपोडा पे, ऑर्थोपोडा में डिस्का मतलब एंडोक्राइन ग्लैंड आया था। तो एंडो का मतलब होता है विदिन, अंदर, है ना, और क्राइन का मतलब होता है टू सिक्रीट, यानी जो होता है एंडोक्राइन का मतलब ये होता है कि ऐसे कुछ सब्सटेंस, ऐसा कुछ सब्सटेंस जो कि बिल्कुल अंदर हो, हमारे बॉडी के अंदर हो और कुछ सिक्रीट करें, कुछ सिक्रीट करें, तो that is called endocrine system. तो इसी को हम एंडोक्राइन सिस्टम बोलते हैं। And this this system is isolated, this system is isolated gland, this, this system is isolated gland which secrete a chemicals called hormone. इसे ये केमिकल सिक्रीट करते हैं, that is called hormone. तो जितने भी एंडोक्राइन ग्लैंड होते हैं they secrete a chemicals, this chemical is called hormone. यहाँ पे आप देखेंगे तो आ, आपको पता चलेगा कि this is Addison disease जो कि पहली बार साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया है।
तो दे एडिसन डिजीज़ स्किन जो होगी हमारी हाइपर पिगमेंटेड हो जाएगी। हाइपर पिगमेंटेड का मतलब ये होता है कि आ, आ, थोड़ा सा ब्लैक हो जाएगा। एड्रीनल ग्लैंड जो होता है they are not produce sufficient amount of steroid hormone. Gastrointestinal tract अगर देखें तो नोजिया होगा, डायरिया होगा, वॉमिटिंग होगा, कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, पेट दर्द हो सकता है। स्किन में विटिलिगो होगा, वाइट वाइट पैचेस नज़र आएंगे। और एडी दैट एड्रीनल क्राइसिस में फीवर, सिंकोप्स, कन्वर्जन, मतलब बहुत से कन्वर्जन मतलब चक्कर आएंगे, है ना। And hyponatraemia, severe vomiting, diarrhoea, low blood pressure, weakness, weight loss. This is all the all the symptom of the Addison disease. ये एडिसन डिजीज़ के सारे सिम्टम्स होते हैं। और एडिसन डिजीज़ uh, जो है सबसे पहले एडिसन, थॉमस एडिसन ने डिस्कवर किया था। So hormone transport directly into the lymph, मतलब कि जो भी हार्मोन है या तो वो ब्लड के अंदर जाएगा या हमारे लिम्फ के अंदर जाएगा या हमारे वीनस सिस्टम, मतलब वीनस सिस्टम मतलब समझ रहे हैं ब्लड, मतलब वीन के अंदर या आर्टरी के अंदर डायरेक्टली हार्मोन जाएगा। तो यानी हार्मोन का सिक्रेशन डायरेक्टली हमारे लिम्फ या वीनस या वीनस ब्लड के अंदर होता है to the target tissue and often they located away from the site of the action. कहने का अर्थ ये है uh, कहने का अर्थ ये है कि so the hormone transported directly into the lymph और वेन्स, और ये बिल्कुल टारगेट ऑर्गन से डिफरेंट रहता है, अलग रहता है। मतलब कि ऐसा समझिए कि पिट्यूटरी ग्लैंड कोई हार्मोन प्रोड्यूस कर रहा है और पिट्यूटरी ग्लैंड हार्मोन प्रोड्यूस कर रहा है तो उसका टारगेट ऑर्गन जो है अगर ग्रोथ हार्मोन प्रोड्यूस कर रहा है तो टारगेट ऑर्गन बहुत दूर है, बोन्स पे उसका टारगेट ऑर्गन है। मान लीजिए ऑक्सीड जो है F S S L H produce कर रहा है तो उसका टारगेट ऑर्गन जो है यूट्रस है, है ना, तो यूट्रस है। तो ये सारे चीज़, ये सारे टारगेट ऑर्गन होते हैं जो बॉडी से दूर रहते हैं। So endocrine system consist of endocrine gland which are also called ductless gland. जितने भी एंडोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं they are called ductless gland, उनमें डक्ट नहीं होता है, डायरेक्टली उनका सिक्रेशन हमारे ब्लड में होता है। And they lack of the duct, therefore they are called endocrine gland. Other is called exocrine gland. जैसे आप देखेंगे तो ग्लैंड जो होती हैं basically glands are the two type, one is called endocrine gland, endocrine gland, other is called exocrine gland, exocrine gland. तो एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन, एंडो का मतलब होता है they they are ductless gland, ductless gland, and exo का मतलब होता है डक्ट वाले ग्लैंड, डक्ट वाले ग्लैंड। तो जैसे सलाइवरी ग्लैंड हो गया, सलाइवरी ग्लैंड हो गया, तो they are called exocrine, while all we are talking about in this chapter like pituitary gland, और एड्रीनल ग्लैंड, ये सारे जो हैं एंडोक्राइन ग्लैंड में आते हैं। तो वो सब चीज़ हम आ, बात करेंगे। So endocrine gland, endocrine system और endocrine gland which do not have any duct, so therefore they are released directly into the blood or lymph, and the hormone hormone are taken up by the specific organ. वहाँ पे टारगेट ऑर्गन होते हैं, वो हार्मोन को रिसीव करेंगे और through the blood circulation and initiate a particular metabolic changes depending on the type of the hormone, कि वो टाइप कैसा है तो उसी के अकॉर्डिंग वो सारी चीज़ काम करने स्टार्ट करेंगे। तो this is a mechanism how the hormone is releases, how the specific uh, target organ receive this hormone, and um, and uh, we uh, also uh, uh, learn about कि uh, कि कैसे जो है हार्मोन किसी टारगेट ऑर्गन पे काम करता है। तो क्या डिफरेंस होता है नर्वस सिस्टम में और एंडोक्राइन सिस्टम में? क्या सिर्फ नर्वस सिस्टम से काम नहीं चल जाता कि एंडोक्राइन सिस्टम भगवान ने ज़बरदस्ती हमारे बॉडी के अंदर लगा दिया है? तो यस, तो endo nervous system it receive और send informations in the form of electrical impulse. जैसे हमने पूरे चैप्टर में हमने पढ़ा कि uh, जो डेंड्रॉन्स होते हैं वो रिसीव करते हैं इंफॉर्मेशन, फिर सेल बॉडी एक जोन से, फिर साइनेप्टिक नॉब के पास जाता है, फिर वहाँ पे वेसिकल्स होते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर सिक्रीट होता है, है ना। मतलब एक इलेक्ट्रिकल इम्पल्स के थ्रू जाता है। हमने वहाँ पे देखा था कि कैसे इलेक्ट्रिकल इम्पल्स जनरेट होता है। तो ये सारा का सारा जो है इलेक्ट्रिकल इम्पल्स है। यहाँ पे केमिकल से होता है। They receive and send informations in the form of chemicals called the chemicals called hormone. तो ये डिफरेंस हो गया। नर्वस सिस्टम जो है इलेक्ट्रिकल इम्पल्स काम करता है, यहाँ पे केमिकल्स के फॉर्म में काम करता है। इसका रिस्पॉन्स जो होता है बहुत ही फास्ट होता है, बहुत ही क्विक होता है, and transmitter of information is बहुत ही स्लो होता है। एफ एस एस निकला तो एक दो दिन बाद उसका काम आएगा, है ना, तो इसलिए ऐसा होता है। The response for the short duration, ये का, काफ़ी शॉर्ट ड्यूरेशन तक ये काम करता है नर्वस सिस्टम, जबकि एंडोक्राइन सिस्टम जो होता है एक लॉन्ग ड्यूरेशन तक काम करता है, बड़े लंबे समय तक काम करता है हमारा एंडोक्राइन सिस्टम। तो नर्वस सिस्टम एक शॉर्ट ड्यूरेशन तक काम करता है, जबकि एंडोक्राइन सिस्टम जो होता है लंबे समय तक काम करता है। इसका मोड ऑफ एक्शन जो है काफ़ी लंबे समय तक रहता है, तो इसलिए इसको भी बहुत ही इक्वली ज़रूरत होती है हमारी बॉडी के अंदर। <clears throat> So hormones were classified, classically defined as a, actually this is a definition of the hormone, this is a definition of the hormone, right? So the hormones are classically defined as the chemicals which is produced by the endocrine glands and released into the blood or lymph, which transport them to the distantly located target organ. Pituitary हमारे सर में है, यूट्रस पे इफेक्ट उसका लाना है, है ना, यूट्रस के अंदर इफेक्ट लाना है, because this pituitary gland secrete a Gonadotropin hormone like FSH, LH which act on the uh, uterus, they act on the ovary, है ना। तो ये हार्मोन का डेफिनेशन है। दूसरा कहें कि हार्मोन जो होते हैं ये इसमें कोई भी न्यूट्रिएंट नहीं होता है। हार्मोन के अंदर कैल्शियम नहीं होता है, हार्मोन के अंदर कुछ विटामिन्स नहीं होते हैं, है ना, मिनरल्स नहीं होते हैं। They are non nutrient chemicals which act as a intercellular messenger. Cell के अंदर जो भी आ, सारे सेल्स हैं उनको मैसेज देते हैं कि भैया तुमको ऐसे काम करना है, ऐसे काम करो, फॉलिकल्स बनाओ, फॉलिकल्स को रप्चर करो, एक मैसेज देते हैं। They are produce in the trace amount और हार्मोन हमेशा ही बहुत ही ट्रेस अमाउंट में प्रोड्यूस होते हैं बॉडी के अंदर। अगर ज़्यादा अमाउंट में प्रोड्यूस हो रहे हैं तो इसका मतलब कुछ ना कुछ ट्यूमर्स के वजह से है, कुछ ना कुछ जो है ट्यूमर्स की वजह से इसका इफ़ेक्ट आ रहा है, तो इसलिए जो है इसका जो अमाउंट है वो बढ़ जा रहा है। तो अगर हार्मोन का लेवल एक सर्टन लेवल से इंक्रीज हो रहा है तो सम मेटाबॉलिक डिजीज़ और something related to the tumour और एनी अदर डिजीज़ रिलेटेड, तो हार्मोन हमेशा एक छोटे क्वांटिटी में ही ये रहते। Talking about the property of hormone, hormone के क्या क्या प्रॉपर्टी होते हैं, क्या विशेषताएं होती हैं हार्मोन की। So hormone are secreted by the living glandular endocrine cells. सबसे पहली बात कि हार्मोन जो होते हैं हमारे एक लिविंग सेल से सिक्रीट होते हैं, एक ग्लैंडुलर सेल से होते हैं जिनके अंदर ग्लैंड लगा होता है उससे सिक्रीट होते रहते हैं। These are release directly into the blood, ये प्रॉपर्टी है, directly into the lymph, so this is also property. They required a small quantity, और बहुत ही छोटे क्वांटिटी में उन्हें हार्मोन की ज़रूरत होती है। They are not provide energy, कभी भी हार्मोन आपको एनर्जी प्रोवाइड नहीं करेंगे, कभी भी हार्मोन से आप जो है आ, कुछ चीज़ ऑब्टेन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ना तो उनमें एनर्जी होता है, ना उनमें मिनरल्स होते हैं, ना ही उनमें विटामिन्स होता है, ठीक है, बिल्डिंग ब्लॉकर भी नहीं होते हैं। And they are highly specific in nature. This is this point is quite important, highly specific. अगर एफ एस एच और एल एच जाके ओवरी पे काम कर रहा है तो एफ एस एच और एल एच के अलावा और कोई भी हार्मोन ऐसे काम नहीं कर सकता है। That is called highly specific. मतलब कि Dr S K Singh ही अच्छे से पढ़ा सकते हैं और दूसरा कोई अच्छे अच्छे से नहीं पढ़ा सकता। That is a highly specific. मैं मजाक कर रहा हूँ, हालांकि मेरे से और भी अच्छे लोग पढ़ा सकते हैं। तो हाईली स्पेसिफिक का मतलब ये होता है कि बिल्कुल पर्टिकुलर जो है उसके मतलब जगह को कोई ले नहीं सकता है, उसको बहुत ही स्पेसिफिक है, वहीं पे काम करेगा, वहीं पे एक्ट करेगा। That is a highly specific in nature. So how the mechanism, how the hormone can be act. देखिए मैकेनिज्म ऑफ हार्मोन एक्शंस के बारे में बात करते हैं कि हार्मोन कैसे काम करते हैं। तो hormone do not show any effect directly In the most of the reactions they usually have a receptors, they usually have a receptors. और हार्मोन जो होता है ये डायरेक्टली uh, जो है uh, काम नहीं करते हैं, ये रिसेप्टर पे काम करते हैं। सो, uh, जो भी मान लीजिए ये हार्मोन है और uh, मान लीजिए ये टारगेट ऑर्गन है, suppose this is a target organ, वहाँ पे उसे काम करना है, ये टारगेट ऑर्गन है तो वहाँ पे उसे काम करना है, तो इस टारगेट ऑर्गन के ऊपर रिसेप्टर्स होते हैं, ऐसे रिसेप्टर्स होते हैं पकड़ने वाले। ऐसा समझ लीजिए कि आप किसी घर, किसी के घर में जा रहे हैं, है ना, और आप पहली बार उसके घर में जा रहे हैं और उस घर में आपको पता नहीं है कि बेडरूम कहाँ है, स्टडी रूम कहाँ है, पूजा रूम कहाँ है, बाथरूम कहाँ है, समझ रहे हैं। तो अगर मान लीजिए कि आपको बाथरूम जाना है तो आप ढूंढेंगे तो खैर मिल ही जाएगा, बट आप पूछेंगे ना किसी से कि हाँ मुझे बाथरूम जाना है, आप मुझे लेके चलिए, है ना, तो आपको वो रास्ता दिखाएगा। सेम हार्मोन है, हार्मोन को नहीं पता है कि मुझे कहाँ जाना है, तो ये रिसेप्टर लगे रहते हैं। जैसे आप किसी बड़े शादी में जाएंगे तो आगे दरवान मिलते हैं, हेलो हाय कहते हैं कि आइए शर्मा जी वर्मा जी आइए, ये रास्ता है, चलिए पधारिए, आगे चलिए, है ना। ऐसे ही रिसेप्टर्स हैं, ये कहते हैं हार्मोन को कि आओ आओ कहाँ जा रहे हो, ये यहाँ बुला लेते हैं। तो हार्मोन का कलर मैं लाल से बना दे रहा हूँ, ये रेड कलर का हार्मोन है, तो इस रिसेप्टर ने बुला लिया कि अरे यार कहाँ भटक रहे हो, ब्लड के इधर उधर जा रहे हो, आ जाओ हमारे पास आ जाओ, हमारा आपको यहाँ ज़रूरत है, आप उधर भटक रहे हो, है ना। तो ये रिसेप्टर्स क्या करेंगे, अपने पास इस सारे हार्मोन को बुला लेंगे। कहाँ से बुलाएंगे, कहाँ से बुलाएंगे, ये बुला लेंगे आपको ब्लड के अंदर से। रिसेप्टर्स जो है, आ, अब क्या हो गया, this is a hormone and this is a receptors. हम आगे पढ़ेंगे कि this is a complex formation take place on the surface of the target organ. आगे हम इसके बारे में चर्चा करेंगे। आ, फिर आगे देखते हैं कि on the basis of on the basis of so on the basis of on the basis of which they classified, uh, one is called extracellular receptors and another is called uh, intracellular receptors. Another is called intracellular receptors. Extracellular के एग्जाम्पल काफ़ी आते हैं और uh, ये एंट्रेंस में पूछे जाते हैं। One is called protein, peptides, glycoprotein, amino acid derivative except uh, thyroxine, and these hormones have a large size, right? तो एक्स्ट्रासेलुलर रिसेप्टर्स जो होते हैं वो लार्जर साइज के होते हैं, जबकि इंट्रासेलुलर रिसेप्टर्स जो होते हैं छोटे साइज के होते हैं। तो यहाँ पे इंट्रासेलुलर देख रहे हैं, they are steroid, ये आपको याद रखना पड़ेगा कि इंट्रासेलुलर रिसेप्टर्स जो होते हैं स्टेरॉइड होते हैं, थायरॉक्सिन होते हैं, they are a very small in size, lipid soluble, so they can cross cell wall. तो जितने भी इंट्रासेलुलर रिसेप्टर्स होते हैं आ, वो, आ, जो है, आ, ये क्रॉस हो सकते हैं, अंदर आ सकते हैं और अंदर आ सकते हैं ये सारा चीज़। तो द एक्स्ट्रा सेलुलर जो रिसेप्टर्स होते हैं they are cannot cross directly into the membrane, क्योंकि सरफेस के ऊपर ही ऐसे रिसेप्टर लगे होते हैं और सरफेस पे ही काम करते हैं। Now we are talking about the classification of the hormone on the basis of, uh, on the basis of, uh, chemical nature. Chemical nature के ऊपर हमने, uh, हार्मोन को क्लासीफाई किया है। तो the first category is peptide, polypeptide and protein hormone. Peptide, polypeptide and protein hormone. और इसमें सबसे पहले आता है हमारा insulin, glucagon, thyrocalcitonin, pituitary hormone, hypothalamic hormone. आपको याद बिल्कुल करना है कि पेप्टाइड, पॉलीपेप्टाइड और प्रोटीन हार्मोन कौन-कौन से होते हैं। तो peptide hormone is insulin, glucagon, thyrocalcitonin, pituitary hormone, hypothalamic hormone. Steroid hormone फिर आता है। स्टेरॉयड हार्मोन में cortisols, testosterone, estradiol and progesterone, they are called steroid hormone. <clears throat> And एक केमिकल के नेचर पे कैटेगरी है और ये डायरेक्ट क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी से बनती है। Iodothyro, iodothyronine is a thyroid hormone, T three and T four, hormone इसके अंदर आता है। तो ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट, uh, पार्ट है। और एक और होता है that is called amino acid derivative, that is called epinephrine और non epinephrine, that is called epi, that's amino acid derivatives. So, mode of action of steroid hormone. Steroid hormone के मोड ऑफ एक्शन कैसे होते हैं, कैसे काम करते हैं स्टेरॉयड हार्मोन, uh, इसके बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं। तो स्टेरॉयड हार्मोन अभी अभी हमने देखा है कि कौन-कौन से स्टेरॉयड हार्मोन होते हैं, कॉर्टिसोल, टेस्टोस्टेरोन, एस्ट्राडियोल और प्रोजेस्टेरोन। इस तरह के जो हार्मोन होते हैं हमारे बॉडी में कैसे काम करते हैं, तो they are, they act on the surface receptors, ठीक है, क्योंकि इसके बारे में भी हमने यहाँ पे बात किया था। यहाँ पे देखेंगे तो they have a extra cellular, जो है एक्स्ट्रा सेलुलर और इंट्रा सेलुलर रिसेप्टर्स के फॉर्म में हमने बात किया था। तो ये ब्लू कलर से जो बना है, ये जो ब्लू कलर से बना हुआ है that is a hormone, and let suppose this is a FSH hormone, ठीक है, and this is a cell, let suppose this is a cell and this cell is called ovarian cell. मान लीजिए ये ओवरी है, तो ओवरी के ऊपर जो सेल मेम्ब्रेन है, ओवरी के ऊपर जो मेम्ब्रेन है वो मेम्ब्रेन है, और उसकी मेम्ब्रेन के ऊपर रिसेप्टर्स ऐसे हैं, they, they are located on the receptors. So this hormone is, uh, bind with this receptors and they form a hormone receptor complex. Simple है।
कि हार्मोन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स यहाँ पे बन रहा है, यानी हार्मोन यहाँ पे बाइंड हो रहा है, यहाँ पे हार्मोन बाइंड हो, हो गया। So this is a hormone and this is a receptor, this is called hormone receptors complex का फॉर्मेशन यहाँ पे हो गया। तो जैसे ही कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन हो गया, so this receptor allow to enter, allow to enter the hormone inside the cell, inside the target organ. तो ये सीधा डायरेक्टली अब टारगेट ऑर्गन के अंदर पहुंच जाएगा, राइट। तो टारगेट ऑर्गन के अंदर पहुंच जाएगा यहाँ पे। और they this is called response number first, in response number first हो रहा है। And they are generation of second messenger. एक क्वेश्चन आता है कि सेकेंड मैसेंजर कौन सा है, तो साइक्लिक एएमपी और कैल्शियम आयन का जनरेशन करेगा। कौन करेगा? हार्मोन करवाएगा। तो जैसे ही हार्मोन ने साइक्लिक एएमपी और कैल्शियम आयन जनरेट किया, so this is called secondary messenger and this secondary messenger is causes the biochemical response. Biochemical response वो करेंगे और इससे कुछ फिजिकल फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स होगा, ओवेरियन का ग्रोथ होगा, छोटे छोटे फॉलिकल्स का ग्रोथ होगा, because FSH causes the growth of the follicles, right. तो छोटे छोटे फॉलिकल्स की ग्रोथ होने लगेंगे, that is called physiological effect. तो ये जो है स्टेरॉइड हार्मोन कैसे काम करते हैं और यहाँ पे डायग्राम से दिखाया गया है। तो the hormone which interact with the membrane bounded receptor are normally do not enter the target cell, but they generate a secondary messenger through the cyclic AMP. मतलब जो कोई कोई दो क्रॉस करके सीधा न्यूक्लियस के पास चला जाता है, बट ये जो है यहीं पे रहेंगे, मतलब सेल्स के ऊपर रहेंगे और ये साइक्लिक एएमपी और कैल्शियम आयन सिक्रीट करेंगे, that is called secondary messenger. इसे कैसे रिलेट करेंगे कि अगर आपने पुरानी मूवी देखा होगा, जब बड़े से राजा महाराजा होते थे तो राजा बिल्कुल अंदर बैठे हुए हैं अपने सिंहासन पे और कोई मैसेज लेके आया है, तो मैसेज जो वहाँ पे गेट पे रहता था उसको बड़ा सा पर्चा थमा दिया कि जाओ जाके राजा से बोलो कि ये संदेश आया है, है ना। तो जो है वो मैसेज लेके राजा के पास आता था और राजा के पास सुनाता था। ठीक वैसे ही हम रिलेट कर सकते हैं कि यहाँ पे इसने कहा सेल से कि आप साइक्लिक एएमपी और कैल्शियम आयन प्रोड्यूस करो, ठीक है। और जैसे साइक्लिक एएमपी और कैल्शियम आयन प्रोड्यूस हुआ, ये मैसेज पूरी जो है ओवरी के अंदर गया और ओवरी ने फटाफट फटाफट काम करना स्टार्ट किया। So hormone bind with the receptor and form a hormone receptor complex and they causes the conformational changes in the cytoplasmic part of the receptor. Cytoplasmic part of the receptor पे कुछ कंफर्मेशन चेंजेस होते हैं and this cytoplasmic part of the receptor then produce a secondary messenger that is a calcium, cyclic AMP, IP3 etc., which activate the existing enzyme system of the cell, which is accelerated the biochemical reactions of the cell. कहने का अर्थ ये है कि जैसे साइक्लिक एएमपी और ये सब calcium ion secondary messenger produce हुए तो उससे जो है साइक्लिक जो है बायोकेमिकल रिएक्शंस होना स्टार्ट हुआ।
सो दिस थायरॉक्सिन, यहाँ पे नोट करने वाली बात यह है कि this thyroxine has a receptor both cytoplasm and also the mitochondrial membrane, so it is a alter the rate of cellular respiration, इसलिए ये सेलुलर रेस्पिरेशन को ऑल्टर कर सकते हैं। Actually the mode of action of steroid hormone यहाँ पे नहीं है, the mode of action is protein hormone. Protein hormone कैसे काम कर रहे हैं वो यहाँ पे है, क्योंकि एफएसएच प्रोटीन नहीं होता है, स्टेरॉयड नहीं होता है, तो ये प्रोटीन हार्मोन कैसे काम करते हैं वो एक्चुअली ये सारा चीज़ है। सो, अब देखते हैं mechanism of action of steroid hormone. तो let suppose this is a steroid hormone estrogen, estrogen और ये सरफेस से क्रॉस हो गया और सीधा जाके हमारी ये न्यूक्लियस है। Suppose this is a nucleus because cell के अंदर न्यूक्लियस होता ही होता है, तो ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर आया, ठीक है। तो जैसे ही न्यूक्लियस के अंदर आया तो न्यूक्लियस के अंदर जैसे ही आया तो यहाँ पे रिसेप्टर हार्मोन कॉम्प्लेक्स बना और ये डीएनए से बाइंड हो गया और डीएनए को कन्फर्मेशनल चेंजेस किया इसने, ठीक है। डीएनए से वो एमआरएनए बन गया by the help of repli by the help of transcriptions, और uh, जो है ट्रांसलेशन से प्रोटीन बनाएगा और प्रोटीन से जो है फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स कराएगा उस पर्टिकुलर सेल्स के अंदर। So this is a mechanism of the hormone, the steroid hormone. फ़र्क इतना है कि ये सरफेस uh, के ऊपर बाइंड नहीं करता है, ये सेकेंडरी मैसेंजर सिक्रीट नहीं करता है, ये डायरेक्टली जो है अंदर घुस के डीएनए को कन्फर्मेशनल चेंजेस करके वहाँ से डीएनए से सारा एमआरएनए प्रोटीन बनाता है, यानी रेप्लिकेशन, ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन करके, और फिर वहाँ से फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी को सपोर्ट करता है। तो this is the mechanism of how the steroid hormones are take place. So thank you so much, आपने इतना समय दिया, और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा क्योंकि ये चैनल जो है आपको NEET में सफलता ज़रूर दिलाएगा। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक ज़रूर इस वीडियो को करें। Thank you so much.